हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? Hope all of you are fine. आज हम करते हैं चैप्टर टू के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। देखिए कौन सा है first. Find the zeros of the quadratic polynomial x square plus seven x plus ten and verify relationship between the zeros and the coefficient. यहाँ पे हमारे पास एक पॉलिनोमियल गिवन है बच्चे, हमें उसके जो है ज़ीरोज़ निकालने हैं और उसके बाद उनके रिलेशनशिप बताना है कॉफिशिएंट और उनकी ज़ीरोज़ के बीच में। तो देखिए आंसर फर्स्ट, देखिए बच्चे क्या है, हमने सेवन्थ एट्थ क्लास में पढ़े हुए हैं x square plus seven x plus ten middle term factors जो होते हैं, तो उसके बेसिस पे हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ से हमारे पास क्या है कि दो नंबर ऐसे बताइए जिनको मल्टीप्लाई करें तो टेन आए, जैसे क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रही है तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में मिडल टर्म स्प्लिट करके करते हैं, तो वही काम हमें करना है। यहाँ पर मल्टीप्लाई करें तो टेन आए और प्लस करने पर हमारे पास यहाँ पर सेवन आना चाहिए। तो कौन से दो नंबर हैं बच्चे, x square five two, five और टू हमारे पास ये ऐसे नंबर हैं, फाइव टू या टेन और इनको प्लस करेंगे तो सेवन आ जाएगा। और जो भी इनमें बड़ा नंबर है आप पहले वही लिखिएगा, प्लस में टू एक्स, उनके साथ आपको एक्स लगाना है क्योंकि मिडल टर्म स्प्लिट कर दी हमने और मिडल टर्म के साथ एक्स है तो आपको वो एक्स दोनों पे लगाना पड़ेगा, प्लस में टेन। यहाँ से देखिए हम कॉमन निकालते हैं, यहाँ से एक्स कॉमन आ गया, एक्स प्लस फाइव प्लस में यहाँ से हमने टू कॉमन ले लिया है, यहाँ पर भी हमारे पास एक्स प्लस फाइव, तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा एक्स प्लस फाइव और यहाँ पर एक्स प्लस टू। तो अब यहाँ से हमारे पास एक्स की वैल्यूज़ निकल जाएगी। देखिए x plus five equal to zero, x equal to minus five और यहाँ से x plus two equal to zero, तो x equal to minus two. तो हमारी अदर ज़ीरोज़ कौन कौन सी है बच्चे, एक है माइनस फाइव और दूसरी है माइनस टू। ये दो वैल्यूज़ हमारे पास ज़ीरोज़ की आ गई है। अब देखिए इन्होंने आगे क्या बोला है, तो ज़ीरोज़ ज़ीरोज़ आर हमारे पास क्या है, minus five and minus two, ये हमारी ज़ीरोज़ हैं। अब उन्होंने क्या बोला है कि उनके कॉफिशेंट और सम ऑफ और इनके जो ज़ीरोज़ हैं, दोनों ज़ीरोज़ और इनके कॉफिशेंट दोनों के बीच में हमें रिलेशनशिप भी बताना है। तो क्या होता है देखिए बच्चे, सम ऑफ ज़ीरोज़ क्या होता है, हम यहाँ से निकाल के आएंगे। सम ऑफ ज़ीरोज़ का फॉर्मूला क्या होता है, माइनस में बी अपॉन में ए। और आपके पास पॉलिनोमियल क्या है, पॉलिनोमियल है हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस में सेवन एक्स प्लस में टेन। यहाँ अगर आप देखोगे ना तो स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या होती है, ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी। तो ए एक्स स्क्वायर के साथ जो होता है वो ए होता है, यहाँ पर कुछ नहीं है, मतलब ए हमारा यहाँ पर क्या हो गया वन, बी हमारा यहाँ पर क्या है सेवन और सी हमारे पास यहाँ पर क्या है बच्चे टेन।
तो ए बी सी की वैल्यू हम यहाँ से ऐसे निकाल सकते हैं और सम ऑफ जीरोज़ यानी जो ज़ीरो हमारी निकली है उनका हम सम करते हैं। तो माइनस फाइव प्लस में माइनस टू और माइनस बी अपॉन ए, तो माइनस बी हमारे पास माइनस सेवन, ए हमारे पास वन। तो यहाँ से हम इनको प्लस करते हैं, माइन, माइनस फाइव प्लस माइनस तो माइनस हो जाएगा, यहाँ पर minus seven, minus minus plus होते हैं, साइन माइनस का रहेगा। तो देखिए कॉफिशेंट और उनकी ज़ीरोज़ का सम दोनों इक्वल आए हैं बच्चे यहाँ पर। अब हम लेते हैं इसका product of zeros, product of zeros. तो प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरो ज़ीरोज़ का फॉर्मूला होता है सी अपॉन में ए। तो सी और यहाँ पे हमारे पास ज़ीरोज़ है माइनस फाइव और ये माइनस टू। तो सी हमारे पास यहाँ क्या था, हमने वैल्यू निकाल ली थी यहाँ पर, सी की वैल्यू है हमारे पास टेन, ए की वैल्यू है वन। तो अपॉन में तो वन हम लिखते ही नहीं है क्योंकि उसकी कोई वैल्यू नहीं होती है। फाइव टू या टेन और माइनस माइनस दो माइनस जब मल्टीप्लाई होते हैं तो वो भी पॉजिटिव होते हैं, तो ये भी इक्वल आया। इसका मतलब जो हमा, हमारा रिलेशनशिप बिल्कुल सही है ज़ीरोज़ और कॉफिशेंट के बीच में। ठीक है बच्चे, अब देखिए इसका सेकंड क्वेश्चन क्या कहते हैं, find the zeros of the polynomial. आपके पास पॉलिनोमियल यहाँ पर गिवन है x square minus three, verify the relationship between the zeros and coefficient. इसमें भी आपको उनके जीरोज़ और कॉफिशेंट के बीच में रिलेशनशिप जो है वो फाइंड आउट करनी है, उसको फाइंड आउट नहीं करनी, उसको वेरीफाई करना है कि ठीक है कि नहीं ठीक है। ठीक है बच्चे, अब देखिए हमारे पास पॉलिनोमियल है एक्स स्क्वायर माइनस थ्री, हम इसको क्या लिख सकते हैं, देखिए A square minus B square का फॉर्मूला आपने कई बार पढ़ा होगा, लेकिन यहाँ तो थ्री है, ये किसी चीज़ का स्क्वायर रूट तो है नहीं। तो हम क्या करते हैं यहाँ पर एक्स स्क्वायर माइनस थ्री को हम क्या लिख सकते हैं, रूट थ्री का स्क्वायर। जब हम इसको ऐसा लिखते हैं तो A square minus B square का फॉर्मूला होता है A plus B A minus B, x minus root three और यहाँ से एक्स प्लस में रूट थ्री, ये फॉर्मूला है आपका। आप इसमें कैसे लिख सकते हैं बच्चे, एक्स प्लस रूट थ्री पहले लिख सकते हैं, माइनस वाला बाद में लिख सकते हैं। इसमें कंफ्यूज मत होना कि कभी किसी ने बताया हो आपको यहाँ पे प्लस बता दिया हो तो आप ये सोच रहे हो कि मैम ने माइनस लिखा है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप एक्स प्लस रूट थ्री पहले लिख सकते हैं, एक्स माइनस रूट थ्री बाद में भी लिख सकते हैं। तो देखिए अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, हमारे पास जीरोज़ निकालते हैं तो x minus root three equal to zero, तो x equal to root three. यहाँ से हम एक वैल्यू निकालते हैं तो x plus root three equal to zero, तो x equal to minus root three. अब हमारे पास जीरोज़ हमारी आ गई हैं, कौन कौन सी हैं, एक रूट थ्री और दूसरी है हमारे पास माइनस रूट थ्री। ठीक है बच्चे, दोनों जीरोज़ हमें मिल गई। अब हम इसका करते हैं सम ऑफ जीरोज़ निकालते हैं। तो देखिए सम ऑफ जीरोज़, उसके लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है माइनस में बी अपॉन ए। तो मैंने अभी आपको बताया हमारे पास जो पॉलिनोमियल है वो है एक्स स्क्वायर माइनस थ्री, तो इसकी स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या होती है, ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी। मैंने अभी ऊपर भी बताया था आपको। तो एक्स स्क्वायर के साथ अगर कुछ नहीं होता तो हम मान के चलते हैं वो वन है, तो ए की वैल्यू वन हो गई बच्चे।
बी हमारा एक्स के साथ वाली टर्म होती है, यहाँ पर तो एक्स है ही नहीं, तो हम मान के चलेंगे यहाँ पर बी की वैल्यू ज़ीरो है। और सी हमारे पास जो वेरिएबल के साथ, जो जिसके साथ वेरिएबल होता नहीं है वो हमारा सी होता है, यानी आप यहाँ लिख सकते हो सी इक्वल टू थ्री। तो अब हम अब हम ए बी सी की वैल्यू निकाल लिए, तो यहाँ से हम सम ऑफ ज़ीरोज़ में रिलेशनशिप बताते हैं। तो सम ऑफ ज़ीरोज़ करते हैं, पहले ज़ीरो हमारे पास है रूट थ्री प्लस और ये है माइनस में रूट थ्री और माइनस बी यानी माइनस में ज़ीरो अपॉन में ए वन वन है तो नीचे तो वन भले ही मत लिखो आप बच्चे, तो माइनस प्लस का रूट थ्री और ये माइनस का रूट थ्री, ये कैंसिल आउट हो गया। तो ज़ीरो कभी ना तो पॉजिटिव हम बोलते हैं कि ज़ीरो पॉजिटिव में ही होती है, नेगेटिव होती नहीं है, ज़ीरो ज़ीरो होती है बस। तो ये आपके पास ज़ीरो आ गया। तो यहाँ पर ये चीज़ जो चीज़ है दोनों इक्वल आ रही हैं क्योंकि कैंसिल आउट हो गया तो ज़ीरो हो गया। अब हम इसमें देखते हैं प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरोज़ क्या है। तो देखिए प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरोज़, उसके लिए फॉर्मूला होता है हमारे पास सी अपॉन ए। तो अब यहाँ से सी की वैल्यू क्या है बच्चे हमारे पास, सी की वैल्यू है थ्री, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं थ्री अपॉन में वन, आप भले ही मत लिखिए, और प्रोडक्ट कर देते हैं जो ज़ीरोज़ आई थी हमारी, एक है रूट थ्री और दूसरी है माइनस में रूट थ्री। तो यहाँ से, और बच्चे एक बात और, यहाँ पर देखिए x polynomial x square minus three है, तो अगर उसका साइन प्लस के अलावा कुछ साइन होता है तो आपको वो भी लगाना है। तो यहाँ पे ये माइनस का थ्री हमारा सी की वैल्यू है, ठीक है बच्चे। तो यहाँ पे ये माइनस थ्री अपॉन में वन हम नहीं लगा रहे हैं, तो root three multiply root three करेंगे। तो मैंने आपको कल भी बताई थी बच्चे ये बात, इससे पहले वाले वीडियो में, थ्री की पावर हाफ, क्योंकि रूट थ्री को हम लिख सकते हैं थ्री की पावर हाफ, और यहाँ पर भी थ्री की पावर हाफ, तो जब बेस सेम होता है तो पावर्स ऐड हो जाती हैं, हाफ प्लस हाफ वन होता है, तो यहाँ पर माइनस में थ्री आ जाएगा क्योंकि एक माइनस है और ये भी माइनस में थ्री। तो देखिए यहाँ पर भी हमारा इक्वल आ गया है, तो ये हमारी रिलेशनशिप बिल्कुल सही है, दोनों में प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरोज़ और सम ऑफ ज़ीरोज़ में बिल्कुल मैच करते हैं। तो ये हमारे आज के क्वेश्चन है बच्चे। मैं आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आ रही हूँ बच्चे। मुझे चाहिए, मुझे थोड़ा आपका सपोर्ट चाहिए, आपका प्यार चाहिए, ताकि आप मेरे चैनल को लाइक करें, Subscribe करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। जितना हो सके इसे Share कीजिए बच्चे, ताकि सभी बच्चे और भी बच्चे इसका फ़ायदा उठा सकें। बेल आइकन प्रेस करने से आपके पास मैं जैसे ही वीडियो डालूंगी नोटिफिकेशन आ जाएगा, जिससे आप वीडियो देख पाओगे और आप इनको आसानी से कर पाओगे। Thank you for watching my video.